मित्रों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर Swara Unacademy Classes पर। यहाँ हम बात करेंगे इफको नैनो यूरिया खाद की, जो काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है और ये बताया जा रहा है काफ़ी ज़्यादा इसमें कॉस्ट कम लगेगी, किसानों का खर्च कम आएगा, लेकिन जो मेरा एनालिसिस कहता है उसके हिसाब से खर्च बढ़ जाएगा, उत्पादन उस मात्रा में बढ़ने के साथ संभावनाएं कम रहेंगी, लेकिन खर्च किसानों पर जो बोझ खर्च का पड़ेगा वो ज़्यादा पड़ेगा अगर यही रेट रहेगी नैनो की। अगर इसमें सब्सिडी और बाकी चीज़ें सरकार प्रोवाइड कराती है तो नैनो की जो ये यूरिया खाद है ये काफ़ी ज़्यादा कारगर शामिल साबित होगी, क्योंकि जब ज़्यादा लागत लग जाएगी किसानों की तो उन्हें आउटपुट उतना अच्छा नहीं मिलेगा। तो आइए देखते हैं और इसका एनालिसिस समझते हैं कि क्या हम, मैं क्यों कह रहा हूँ कि कुल खर्च नैनो यूरिया पर एक बोरी के बराबर चार सौ नब्बे रुपये आएगा, और जबकि कुल खर्च जो इफको यूरिया जो बैग में आती थी उसका दो सौ सत्तासी रुपये आता है। तो इन दोनों का जो डिफरेंस है वो इतना ज़्यादा क्यों है, ये कहाँ से कितना ऐड हो गया, इन सभी चीज़ों के हम एनालिसिस करेंगे इस पर्टिकुलर वीडियो में। सीधे तौर पर हम आपसे बात करते हैं तो समझिए यहाँ पर यूरिया प्रति बैग खर्च हमने इधर लिखा हुआ है एक साइड में, एक में नैनो यूरिया प्रति 500 मिली लीटर की जो बोतल है उसकी कीमत दो सौ चालीस रुपये है। आप यहाँ पर समझ सकते हैं, यहाँ देखिए दो सौ चालीस रुपये इसकी कीमत है, और यहीं पर इसकी यूरिया की बैग की कीमत दो सौ जो है सड़सठ रुपये है प्रति बैग। ये थोड़ा सा चेंज वेरी कर सकता है, जो मैंने डाटा लिया है ये उत्तर प्रदेश के हिसाब से है यहाँ पर। और ये लेबर खर्च बीस रुपये प्रति बोरी, यानी किसान इस बोरी को लाएगा तो ज़रूरी नहीं कि वो किसान खुद ही बो दे खेत में, कोई लेबर खर्च या बाकी भी खर्च आते हैं। तो ये नॉर्मली जो मेरे तरफ रेट चल रहा है वो प्रति बोरी बीस रुपये का रेट चल रहा है। अगर आप जितना भी बोरी उससे मज़दूर से या लेबर से इसे बोआते हैं खेत के अंदर तो बीस रुपये प्रति बोरी के हिसाब से वो लेता है। और यहाँ लेकिन इसमें क्या होगा, इसमें स्प्रे करना होगा, इस नैनो यूरिया को स्प्रे करना पड़ेगा। तो स्प्रे का खर्च जो आएगा वो करीब ढाई सौ रुपये आएगा, क्योंकि कारण है इसका क्योंकि सौ लीटर सौ लीटर पानी में इसको घोलना होगा ये। तो जब सौ लीटर के पानी में से घोलना पड़ेगा तो इसको एक टंकी में करीब पंद्रह लीटर पानी आता है, तो आप पंद्रह छक्का नब्बे, सात टंकियाँ करीब डालेगा वो, तो उसी हिसाब से उसका खर्च यानी करीब पूरे दिन की जो लेबर चार्जेस हैं और बाकी जो उसके खर्चे हैं वो इसमें ऐड हो जाएंगे, क्योंकि इतनी मेहनत अकेला एक किसान नहीं कर सकता, उसे लेबर चार्ज तो देना ही देना होगा। तो ये लेबर चार्ज जो है बढ़ जाने के वजह से इसकी कॉस्ट जो पड़ेगी खेत में वो चार सौ नब्बे रुपये हो जाएगी, और इधर बीस रुपये जुड़कर दो सौ सत्तासी ही बनती है। तो जो अंतर आएगा दोनों का वो दो सौ तीन रुपये अंतर आ जाता है इस हिसाब से।
आप देख सकते हैं दो सौ तीन रुपये महंगी ये खाद पड़ेगी। तो क्या उत्पादन इतना ज़्यादा हो जाएगा कि वो दो सौ तीन रुपये को बैलेंस कर पाएगा? सम, समस्या यहाँ पर आएगी। टेक्नोलॉजी अच्छी है, चीज़ें अच्छी हैं, बहुत बेहतर है कि आ, कैरी करना बहुत आसान हो जाएगा कि हम एक झोले में डाल लें और उसको लेकर चले जाएं, ये सब कुछ संभव है। लेकिन आ, क्या ये जो जिस हिसाब से फूड जो अनाज का उत्पादन हो रहा है खेतों में उसमें कमी आई है और जो मार्केट रेट है उसमें भी कमाई कमी आई है, एमएसपी का ना मिलना और बाकी चीज़ों का जो किसानों पर डंडा चला है उसके हिसाब से ये दो सौ तीन रुपये का भार और बढ़ेगा तो किसानों की हालत जो है सुधरने के बजाय उसकी हालत बिगड़ जाएगी। तो ये एक एनालिसिस है, इसमें और भी बहुत सारे फैक्टर्स हैं, लेकिन हमने कुछ फैक्टर्स को यहाँ पर लिया है। बाकी इस टेक्नोलॉजी अच्छी है, उसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन रेट का जो मार्जिन है इस पे सवाल होने चाहिए और इस पे बातचीत होकर इसका हल निकलना चाहिए। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आप देखेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करेंगे, जिससे इस पर भी चर्चा उठ सके, इसकी कीमत पर चर्चा उठ सके। अगर कोई इससे बेहतर किसी की इन्फॉर्मेशन है आपके पास तो इस कमेंट बॉक्स में इसके वीडियो में ज़रूर लिखें, जिससे सभी को मिल सके और हमें भी अपडेट मिल सके। तो मिली हुई जानकारी के अनुसार यहाँ पर इतनी चीज़ें आपको हमने प्रोवाइड कराई हैं। बाकी आप सभी लोग जानते हैं इफको नैनो यूरिया तरल पेश है किसानों के लिए दुनिया का पहला नैनो यूरिया। लागत कम कर करने में सहायक होगा, मिट्टी की गुणवत्ता को बढ़ाएगा, तो लागत कम करने का तो सवाल ही नहीं यहाँ उठता है। पोषण, पौधों के पोषण में सहयोगी होगा और फसल की उपज को बढ़ाएगा, किसानों की आय में सुनिश्चित वृद्धि होगी। तो सुनिश्चित वृद्धि कैसे होगी, क्योंकि लागत तो कम लग नहीं रही है, तो वृद्धि कैसे होगी। फसल की उपज बढ़ा सकता है, पारंपरिक यूरिया से सस्ता है, तो ये सस्ता भी नहीं है पारंपरिक यूरिया से, क्योंकि वहाँ जहाँ दो सौ सत्तासी और कहाँ चार सौ नब्बे रुपये है।
आप इसका लॉन्चिंग का देख सकते हैं कि इसमें इंट्रोड्यूसिंग इफको नैनो यूरिया लिक्विड, तो ये वार्षिक बैठक जो पचासवीं वार्षिक बैठक हुई थी उसमें जो है।
तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगली इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।